हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माय चैनल फॉर कुपिंग लवर्स आज मैं आपके लिए एक रेस्पी लेकर आई हूं वह एक करी की रेस्पी जो थोड़ा मैंने डिफरेंट स्टाइल में इसे बनाया है जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा आए इसे हम बनाते हैं मैं अनले लिया है यह फाइप बॉइल एग है और यह अद्रकल्हशण और हरी मिच्ट नं पिर्शट है और यह मैंने दो टंमाटर यमएकर इसे 5 के रख लिया और यह एका आप बारिक चॉप करके रख लिया है और यह दो प्याज है पड़े इसे मैंने पीज के रख लिया है अब इसे हम एक को नाइप की सहायता से अच्छे से कट कर लेंगे इसी तरह से आप सारे एक को कट कर लिजिएगा यह देखिए हमारे सारे एक कट करके मैंने रख दिया है अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली और थोड़ा सा मैंने आधा चम्मत से भी कम मैंने इसमें रेड चिली यूज किया और थोड़ा सा मैंने नमक एड यूज करना है ताकि इसमें एक में अच्छे से डेस आजाए नमक का हमने गैस पर रख दिया है कड़ाई अब इस पर हम डालेंगे और ऑल और इसे गर्म होने देते हैं हमारा ओयल गर्म हो चुका है अब इसे बहुत ही सावधानी से आप धीरे-धीरे करके आप एक को डाल दीजेगा यह फूटे नहीं आप ध्यान डखना और हमारा जो ऑयल हो अच्छे अच्छे से गर्म होना चाहिए नवी तो एक जो हो चीपक जाए गर नीचे तो ऑयल हमारा बूस्त होना चाहिए थोड़ा मीडियम पर यह देखिए हमारे एक जो है फ्राइ हो चुके है इसका यलो पार्ट जो है वो अच्छे से फ्राइ हो चुका है और थोड़ा कि जो पार्टि जो अन्दर का जो फ्राइश लाएगा तो मैंने थोड़ा अलग अन्दाज में बना इसमें बड़ी इलाइची है तेज पत्ता है जीरा है दो से तीन काली मिल्च है और लॉंग है और इसे हम थोड़े दिर भुनने देंगे उसके बाद हम दालेंगे इसमें प्याज इसे भी आप पुनने दीजेगा फ्लेम मीडियम रखना ताकि हमारी प्याज जली नहीं और अ सुन और हरी मिल्च का पेस्ट आप चाहे तो हरी मिल्च इसकी भी कर सकते हैं और इसे आप चम्मस चलाते रहें फ्लेम मीडियम रखना प्याज हमारा जवाज जली नहीं और देखिए प्याज जो हमारा भुन चुका है अब इसमें हम डालेंगे भिंगे हुवे मसाले मैंने लिया है एक चम्मस धनिया पाउडर एक चम्मस मैंने लिया हलाल मिच का पाउडर आधा चम्मस लिया है गरम मसाला और आधा चम्मस लिया है मैंने हल्दी का पाउडर और दो चम्मस मैंने डाला इसमें चिकन मसाला और इसे मैंने भिंगा के रख दिया था अब इस पे हम ड यह दो-तीर मिल्ट बाद मैंने ओपन करकी देखाया है देखिए हमारे जो मसाले है वो भून रहे हैं अभी इसे अभी और भूनना है तो इसे अभी थोड़ी देर के लिए और पकने के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमारा मसाला अच्छे से भून जाए और हमारे सब्ची है वह बहुत ही टेस्टी मेन है और यह देखिए मसाली जो अच्छी तरह से भून चुके हैं अब इस पर हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी मैंने इस दो टमाटर यूज किया इस पर आप चाहे तो बारिक चॉप करके भी टमाटर डाल सकते हैं और इसे हम 5-6 मिनट के लिए अच अच्छी तरह इसे पक चुके हैं मसाला जो है बनका तयार हो चुका एकदम अब इस पर हम डालेंगे पानी ग्रेवी के लिए मैंने ग्रेवी जो है गाणी रखी है इसमें आदा गिलास पानी यूज किया है और इसे हम 2-3 मिनट के लिए पकने देंगे दो से 3 मिनट बाद हम इसे ओपन करके देखेंगे और हमारा जो ग्रेवी है वो बनका तयार हो चुका है खुस्बू बहुत ही मज़े की आ रही है बहुत ही तेस्टी बनी है आप भी चुरू ट्राइक करना हम इसी तरह से सारे एक को दीदेदेरे करके डाल देंगे और इसक के लिए ताकि जो एग है वो ग्रेवी को अच्छे तरह से अब्जर्ब कर ले इसी ठाक दीजिए यह देखिए हमारी एक करी बनका त्यार हो चुकी है दिखने में जब अजस्त दिख रहा है उतना खाने में भी बहुत ही जब अजस्त है आप इसे गर्म गर्म खाईए हुआ बहुत है